जब से दुनिया बनी है अल्ला ने हर चीज़ के जोड़े बनाए है ताकि अल्ला की मखलूक में इज़ाफ़ हो सके और इनसान को अशर्फल मखलूकाद बनाया है और उस पर बहुत से चीज़ें हलाल और हराम करारती है हलाल कामों में अल्ला का नपसंदी दफेल तलाक है बदकिस्मती से हमारे मौशरे में तलाक का रुजान आम है बहुत से नाज़वान लड़के और लड़कियों की शादी के कुछ अर्सा बादी उनके हलात में बिगार पैदा होना शुरू हो जाता है और नौबत तलाक तक जा पहुंचती है ऐसे हालात आखिर क्यों रोनमा होते हैं क्या इसमे वालिदेन की तर्बियत का अमल दखल है या मजमुई तोर पर मौशरे में अदम बरदाश्ट और नफसियाती मसाइल का बढ़चाना है आजकल एक बहस आम है कि एक ही वक्त में अपने मूँ से तीन मरतबा तलाक का लवस कह देने से क्या तलाक हो जाती है मुखतलिफ मसालिक और मौशरा इस पर मुखतलिफ आरा रखते हैं आज को तो तो अनलाइन में इसी मौशू पर बहस करेंगे कि इस तरह के मौशरती मसालिक पर तमाम मसालिक इज्टिहाद क्यों नहीं कर लेते ताकि तलाक जैसे नापसंदीदा फैल की नफी की जा सके भी आपके साथ मुलाकात होती है तो कोई ऐसा मौशू लेकर आते हैं जिस पर के हमारा ये एक जाती ख्याल होता है हमें लगता है कि शायद हमें क्लारटी चाइए लेकिन आज का मौशू तो मुझे नहीं पता कि इस पे स्जीदा गुफ्तकू होनी चाहिए या इस पे तमसखर होना ची क्या होना ची मुझे नहीं पता है हम अने उल्मािक लाम से पूछूँँगा ये ऐसा क्यूं है कि इस माश्रे में आज चौदा सदियां गुजर जाने के बाद चौदा सदिया का मतलब है एक मिलेनियम गुजर चुका है और डेड़ मिलेनियम होने वाल है कि बावजूद हम तमाम लोग इस बात पे मुत्तफिक नहीं है कि नका एक जैसा हो हम इस बात पे मुत्तफिक नहीं है कि अगर जुदाई होनी है तलाक होनी है तो एक जैसी हो ये मसले कब हल होंगे अब एक बहुत ही ज्यादा माकूल किसम की कानून साजी जो है उसकी अड़वाईजरी की है कॉंसल आफ इस्लामिक आइडियोलिजी ने कि जो शक्स अपनी बीवी को कहेगा तीन दफ़ा के तलाक दी तलाक दी तलाक दी उसकी तलाक तो हो जाएगी लेकिन उसको सजा मिलेगी छे मीने की मिलेगी साल की मिलेगी ये अभी फैसला होना है पचासाजार जरुमाना होगा एक लाक होगा अभी फैसला होना है इसकी जरूरत थी या नहीं ये किरदार उल्मा का था या कानून बनाने वालों का इस पे गुफटगोगी आज हमारे साथ इंतहाई इज़त माब डॉक्टर हुसेद अकबर मौजूद होंगे इंशालला ताला फाइका सल्मान हमारे साथ फाइका बहुत शुक्री आपका खेरिये से हैं आप हमारे साथ डॉक्टर रागिब नईमी साहब है हजरात असलाम अलेकम खेरिये से आप से लंबी गुफटगोगी इस मौजूब पे मुफटी जुबेर कaraची में हमारे साथ होंगे और सादिया अमाम कaraची से फोन पे हमारे साथ होंगे अगर आप अजाज़त दे तो पहले मुफटी जुबेर आप से शुरू करता हूँ सलाम आलेकम मुफटी साथ जी वालेकुन حضور ایک تو یہ فرما دیجئے کہ یہ آج تک ہم ان نتیجوں پہ برابر کیوں نہیں ہو سکے تمام لوگ مل کے مسلم امہ کہ نکاہ کیسے ہونا ہے اور طلاق کیسے ہونی ہے باقی مسائل تو چھوڑی دیجئے کہ کیا ہوں گے اور یہ جو اب یہ جو تین طلاق کا معاملہ آیا ہے کہ جس نے دینی ہے وہ تین دفعہ دے گا طلاق تو طلاق تو ہو جائے گی لیکن سزا بھی ساتھ ہوگی اور جرمانہ بھی ہوگا اس پہ کیسے اس بات کو ایک ممبر کیسے ایکسپلین کرے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصولی اللہ رسول کریم امہ آباد یہ آج کے دور کا ہمارا سلگتا ہوا سماج کا اہم ترین مسئلہ ہے سب سے پہلے تو میں یہ ارث کرنا چاہتا ہوں جہاں تک نکاہ کا تعلق ہے نکاہ کا معاملہ ہے اس پر تو پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے نکاہ کے بارے میں کنسنسس ہے کوئی زیادہ کسی قسم کا کوئی خاص ایشو یا اختلاف نہیں ہے گواہوں کا مسئلہ تو ہے ناسائیں اس پہ گواہوں کا مسئلہ تو ہے نا گواہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے ان کے بغیر ہوگا ولی کا مسئلہ ہے یہ مسائل تو مسالک میں ہے نا میں ارث کرتا ہوں کہ نکاہ کے بارے میں تمام کے تمام مقاتب فکر کے ہاں تین شرائط ہیں پہلی شرط تو یہ کہ اجاب و قبول ہونا چاہیے دوسری شرط یہ کہ دو گواہ ہونے چاہیے اور تیسری شرط یہ کہ مہر کا تذکرہ ہونا چاہیے مہر ہوگا دو گواہ ہوں گے यह जब वो कबूल होगा निकाह हो जाएगा असल मसला जैसा कि आपने कहा तलाक का है कि तलाक के मामले में डिफंस आफ उपीनियन है लेकिन मैं इस स्लसले में बड़ी वजाहत के साथ शुरू प्रोग्राम में यह बात कह देना चाहता हूं कि तीन तलाकें एक वक्त में अगर दी जाएं मैं समझ रहा था कि आपका इशारा किस तरफ है आपका इशारा इस बात की तरफ है कि बाद मकाते भी फिकर के नजदीक एक वक्त में तीन तलाके देने से एक ही काउंट और शुमार होती है तीन नहीं होती है जबके बाद दूसरों के नजदीग तीन तलाकें वाके हो जाती है इस सलसले में ये वजाएत शुरू प्रोडाम में मैं करना चाहता हूँ कि चारों इमामों के नजदीग यानि इमाम अबु हनीबा, इमाम शावी, इमाम मालिक, इमाम अभ्मद बिन हमब रहे मौम लाइए इन सब के नजदीग एक मजलिस में एक वक्त में तीन तलाक देने से तीनों तलाकें वाके हो जाती है निकाह खतम हो जाता है, वीवी शोहर पर हराम हो जाती है फिर रुजूँ नहीं हो सकता, बगैर शरी हलाला के दुबारा आपस में निकाह भी नहीं हो सकता यही मसलख अदरत अबु बकर सिद्ध, अदरत अमर का है, यही मसलख इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम का है और तफसीर कुर्टवी में वाज़ तोर पर लिखा है कि इस पर तमाम मुलामा का कंसेंसिस और इत्फाक है, अलबता हमारे हाँ एहल अदीस मक्तब फिकर जो है, एहल अदीस मक्तब फिकर, उन हज़रात की यह राए जरूर है और हम उनकी राए का भरपूर एहतराम करते हैं, वो यह कहते हैं कि एक वकद में तीन तलाफ देने से तीन नहीं होती, बलकि एक राए होती है, यह एक तलाफ है हजूर इस पे मैं जरा डॉक्टर हुसेन अकपर साब की राय लोने, डॉक्टर साब बहुत शुक्री आप हमारे साथ हैं, हजूर एहल तश्यों का इस पे क्या इल्मी राए क्या है और मसलकी राए क्या है बिस्मिल्ला ररहीम, बहुत बहुत शुक्री राएक साब, लाख सलामत रखें, यकीनन एक बड़ा ही हसास मुदू है और शुरू से ही बैनलमसालिक और मजाहिब ये मुखतलफी रहा है और आज भी इस पे इखतलाफ जारी है और इसके नुकसानात जो हैं, वो मसलसल उम्मत आ रही है, देख रही है जिस वज़ा से आज अर्बाब अल्लाकत जो हैं, वो मतवच्च हुए हैं और उन्हें सोचा है कि हम इस मुख्किल का कोई इच्टिहादी हल निकालें मतलब ये मुबारक बाद के हगदार होगे ये अब सब लोग के आपने सोच लिया मैं तो समझता हूँ कि मुबारक बाद के ही होंगे, अगर आज भी उन्हें फिकर हो गई है कि हमारा मुश्रा करफरांते तलाक की लपेट में है और इस वक्त जितनी पुराई है पहल रही है उसका सद्देबाब जब तक तीन तलाक को जो एक मजलस में कबूल की जाती है उसको रास्ता ना रोका गया तो उस वक्त तक ये सिसना आगे बरता जाएगा लेकिन डॉक्साब आप गौर फरमाईए कि ये रास्ता नहीं रोका गया वो तीन तलाक जब देंगे तो वो हो तो जाएगी ना मैं अर्ज करना चाहता हूँ जहां तक फिकाह जाफरिया का तालुक है तो उसमें पहले तो मैं निकाह के हवाले से वजाहत कर देना जुरूरी समझता हूँ फिकाह जाफरिया में सबसे पहले लड़की से इजाज़त लेना शर्त है अगर वो बालगा रशीदा है फिर लड़के से इजाज़त लेना शर्त है वो बाले वो आकिल है और फिर उसके बाद हक्मार का ताइजन और उसकी अदाएगी वाजिब है और तीसरा जो है वो सीरा इजाब कोबूल का इजरा जो है वो लाजमी है तो निकाह के लिए शिया के हाँ गवाओं की मौजूदगी शर्त नहीं है लेकिन उसकी ताकीद की गई है कि उस निकाह का इलाब किया जाए जाए लोगों को बोला जाए जाए तेहले तश्यूवियों के हाँ क्या वली का होना लाजमी है नकाह के लिए नाबालिग बच्ची के लिए वली का होना और अजाज़त शर्त है जो बालिगा रशीदा है अगर वो वली की अजाज़त के बगार निकाह कर लेती है तो बालिग के बगार भी और गवाहों के बगार भी बाकी शर्ते हैं अगर वो कबूल कर ले आप मेरे साथ रहेगा डॉक्टर जी जी फरमाइए प्रेशर ना हो दो आदिल गवाम मुझूद हो अर्बी जुबाग में सी रहे तलाक पड़ा जाए और अग्रानी होक्म का वाद तो यह है कि तलाक रजी के आयाम एद्धत में शाहर उसे घर से बहर नहीं निकाल सकता अगर इस दौरान शाहर की वफात हो जाती है तो वो अपने शाहर की मीरास की वारिस बनेगी ड़क साब आप मेरे साथ रहिएगा आपकी बात जो है यह बड़ी खुबसूरत है आप कहते हैं कि कुरान और हदीस की रोश्री ने तमाम लोग जब इस किसी भी चीज़ को स्क्रीम करते हैं तो कुरान और हदीस पे ही करते हैं लेकिन वो नक्ता नजर बिलकुल कि तरफ यह तरफ यह तरफ यह तरफ फर्माँगा कहा है कॉंसल आफ इसलामिक आइडियॉलिजी ने कि तीन दफ़ा आप तलाक दें तो तलाक हो जाएगी लेकिन आपको सजा मिलेगी इसकी छे मीने साल पचास हजार या एक लाग रुपया इस पे तबस्रा कीजिए बिसम आर्टिकल 2 है उसमें एक प्रोविजन का जाफा किया गया है 2A के सहथ जिसमें यह बात कहीगी जो आपने भी बियान फरमाई यह इसका जो पसे मन्सर है वो यह है कि मौशरे के अंदर तलाक की बढ़ती हुई कैफियत जिसमें लोगों को इस बात का इलम नहीं है कि हमने त कैसे फैसला करते हैं कि माशरे में यह हो रहा है और माशरे में यह नहीं हो रहा है। हम अपने अदारे में आने वाले तमाम तलाग के मसायल के जो फत्वे हैं, हम उनको कठा करते हैं, उससे हम एक राय जर्जरेट करते हैं, जैसे आप अगर जिला लोहूर के तलाग के कैसिस को अठाके देखें, कोड के अंदर 13-14 के अंदर 35,000 कैसिस हैं, 15 के अंदर ये बढ़के बिज़ार हो जाती है, इसमें खुला भी शामिल करें ना, तो पचास उज़ाद से ज़्यादा जड़ती है, तमाम चीज़ें, मतलब जो कैसिस हैसला होते हैं, उनकी ददाद में आपको बढ़ती हैं, ये फरमाईए के तीन दफ़ा तलाग दी एक शक्स ने, अप आपने उसका दिल देखना है, उसमें तीन दफ़ा तलाग क्यों दी ए, तो ज़ुझे जिस वज़ा से भी दी है, खुशी से दी है, गमी से तलाग हुई या नहीं हुई, असल मसला ये है, उसको ये पता है, तलाग तीन दफ़ा होती है, उसे उसके बाप ने, उसके उस्ता उसके गरीमी आलिम नहीं बताया, कभी तालिम नहीं दी है, शोड़ दे, छोड़ दे, मेरा बनियादी सो, ड्क्रश बिलकुल बनियादी, मैं कहता हूँ, तिन दफ़ा तलाग क्या तलाग हुई या नहीं, तलाग हो जाता हु, हो गई, अब अगर हो गई, तो क्या ये शरन हलाल है के हराम है? यह जायस है नजायस है? जायस है नजायस है तलाक शरी तोर पे वकूपजीर हो जाएगी हम इसके वकूपजीरी को देखेंगे यह 1 आपने कहा एकजेidad हो गए सुनत का नाम है, सुनत में कहां से इसमें, मतलब खुदा का नाम है, आप रवायत कहें चले रवायत कहा दे, रवायत कहा दे, हदीस के मताबिक आप कहा दे, हदीस के मताबिक आप कहेंगे point of view किया, डॉक्र साब ने किया, एक point of view किया, वो भी कुरान, वो भी हदीथ, ये भी कुरान, ये भी हदीथ, मेरा सवाल आप से ये है, कि अगर मैं एक अमल कर रहा हूं, वो हो रहा है, ये important बात है समझने के लिए, और वो जाइज है, नाजाइज नहीं है, तो फिर मुझे सजा क्यों मिल रही है, सजा मिल रही है मासियत की वज़ा से, मासियत क्या मतलब है, मासियत कहते हैं, गुनागारी की कैफियत, गुनागार है वो, वो गुना है, तीन डॉक्सर बें लिंविस्टिक्स है ना? एक आदमी है वो कतल कर देता है क्या कतल, बंदा मरने चाथा कतल करने से? मिल्कुल मरता है क्यूं मरता है? नहीं मरना चाहिए कतल करने से? अब आप उसके दिल को देखें बत मैं जो समझी हूँ कि एकसिद्न अगर आपकी अगलती से हुआ है आपने जान के किया है तो एकसिद्न तो हो गया अब आपको इसके लिए जिल जाना होगा जानके और फ早i ce Γ्या. के ची अरफ को ये काम नहींने का उल्मा किराम ये कहेंगे कि तलाओ देना गुना है ? तीन तलाओ रक्पी प्रोणैंस करना गुना है ! ये श्रीयत है ना आहनाफ के हाँ, आहनाफ लाख के हाँ, वो तो हो गए नहीं, चार हनफी, शाफी, मालकी और हंबली, इनके दरम्यान हो गए, तलाक देना गुना है, और गुना का काम जाइज है, ऐसे नहीं, ऐसी बात ना करें, आप आदी बात ना करें, आप पूरी बात करें, तीन तलाक अ होगी तो होगी ना उसका वकूँ अमल पजीरी है ना ना पसंदीदा है मान लिया है तो ठीज जाइज ना हलाल है ना हराम तो नहीं है हलाल को हलाल तरी किसे करें आप तलाक में एक इक इस्टेंड लें एक जानवर को आप जिबा कर रहे हैं इसका मतलब बगए कि एक आदमी हराम काम करने जा रहा हूं लेकिन मेरा हराम काम तुम पे वारिद है हराम काम नहीं हराम काम होता है जो पुराने करीम की नस मुखालिब हराम काम होता है तो हराम करार दिया गया होगा पकी बात है अगला प्रोग्राम में हराम पे करना है पिर आपने कुरान से बाहर निकल आपने कहना है ये भी हराम है और ये भी हराम है देखिए जिसके उपर नस वारिद होगी वो हराम होगा नस वारिद से मतलब है पैराडाइम इस पे शेड़ो आए इसके आईडिये के अंदर आए इसमें ख्यालों का मुक्तलिफ होना फिर जायज हो जाता है तेखिए अरा के अग्तलाफ को परा पबली नहीं लगा सकते वक्फे पर जाओंगा वापस आओंगा और यहीं से बाच शुरू करूंगा च्छोटा सा वक्फर वापस आते हैं लेकिन ये फैसला कैसे होगा कि काम को आला तरीके से करें और वो जो आपने एक रिश्टा जोड़ा था अगर उसको तोड़ी रहे हैं तो खुदा के वास्ते इसमे एक तलाफ तो ना पैदा करें अगर तलाफ था तो हल करें तलाफ में मजीद एक तलाफ को शामिल करना या तो यह इसलामिक आइडियालिजिकल कांसल का यही कानून है यही र्वायत है या उलमा-एकराम कमझोर है एक फैसला होना चाहिए वापस आतने हैं बात करते हैं तीन तलाके जब दे देंगे रिजू का सवाल ही पैदा नहीं होगा अगर आप एक तलाक देते हैं तो रिजू का सवाल मुझूद रहता है एक दफा अगर तलाक दी है उसके बाद भी उसको सोचने का टाइम दिया जाता है क्योंकि अचानक इंसान किसी भी घुसे में जो चीज भाई पर हो के जो काम करता है वो सही नहीं होता तो जो यह कर रहे हैं तो बिलकुल यह इनको सजा देनी चाहिए बिसमिल्ला रह्मान रहीम डॉक्टर साब जो है ना रागया नहीं सबी इनकी एक्चली ना तर्भीयत हो गई यह एक्डेमिकली बहुत ज़दा तगड़ी तोड़ साब लेकिन मैं पहले जबैर भाई से लेलू मशरा मैं फिर वापस आता हूँ चाहिए जाइज़ और नाजाइज होना ये बिल्कुल अलग मामला है और वाक होना मुसर होना अश्यक्टिबल होना ये ना होना ये लग मामला है घीक मेरा आपसे सवाल एक आदमी ने शराब पी अच्छा काम किया बुरा काम किया बुरा काम किया बस अच्छा नाजाइज काम किया आप मजम्मत करेंगे बुरा काम किया हराम काम किया गुना का काम किया फैले शेतान किया लेकिन मुझे ये बताइए कि क्या जब आप इसको समझ लीजिए जब कोई आदमी तीन तलाके देता है तो तीन तलाके देना नाजाइज है गुना है तो पिर अगर वो नाजाइज है और गुना है तो फिर वो वार्थ क्यों होता है अर्शुर्रह्मान हिल जाता है अर्शुर्रह्मान हिल जाता है तो देखें ये नाजाइज है लेकिट इफेक्टिवल होगी इसलिए इसलिए इसलामी नद्रियाती कॉंसल का ये कानून बनाना के इस वर सजा दी जाएगी बड़ा मुस्तासम कानून है बहुत अच्छा कानून है और बनाना चाहिए क्योंके हमारे माशरे में घरम की वज़ दादा हो चुका लेकिन लेकिन जुबैर भाई आपने ये कानून बनाने के बाद एहल अधिश को और एहल तशी को अलग भी तो कर दिया ना इखतलाफ तो आपका माशरे में फिर रहा कानून साजी के बावजूद उसमें एक बात सुन दीजिए हमें एहल तशी के या एहल आपका माल्डीज हजरात हैं ना हनवी हजरात है ना रागज़ साब बैठे हुएं या जैसे कि आप हजरात सारे के तो जो हजरात यहां पर कसरत के साथ हैं उनके स्कूल अफ तॉट को बयान कर रहें सिरु बाकि जिनके नजदीग नहीं होती है डिजन्ट मैठर कोई अतरा हुई है कौन सा हमने जूस पी लिया है जिसमें शूकर इतनी हाई है कि हमने तीनी दफ़ा तलाग देनी है नहीं रुकना आखरी चीज जो है वो सबसे पहले करूंगा ये बात वो है मैं मैं जिस एज ग्रूप से हूं मैं कहता हूं घर में ये लवज इस्तमाल होता था ना तो की आगई आदमियों को या खवातीन को सबसे पहले तो समा मौजज़ मेर्मानों को मेरा बहुत बहुत सलाम वाया आप बहुत सलाम बिलकुल आपने सही का कि वाकी अब हमारी जो जनरेशन है या हम लोग बहुत जलबाजी कहते हैं कुछ फैसले जब आप अपने हाथ में ल कि इज़ते नफ्स पे कितनी तकलीफ गुज़ती है कोई नहीं सोचता है कि अरे खस्ञे में चहदिया बेटा इस बात को पो रहो तो घस्ञे में था मर्द था मर्द की तो शानी होता है किसी भी उससे तालग लगज़ लेकिन वो जो तकलीफ मुझे उस तकत तरा के तीन लख़ों ने दी है वो जाए घस्ञे की थी वो जाए किसी के भड़कावे की थी वो कुछ थी अब क्या मैं अपने मर्द की उस तरह इस्ञे कर पाऊंगी सबसे बड़ा सवाल ये बनता है मर्द भूल जाता है ये मैं आपको बता हूँ मिने बहुत पहले तीन लख कहते हैं कि जब मर्द जा रहा हो तो उसे रोक लो क्योंकि मर्द की यादाश बहुत चोटी होती है सच कर रही है कि शूम के उसके साथ अपनी जिन्देगी बरबाद कि क्या करूंगी भाई यह बात आपने बिलकुल अच्छी की अगर आप यहां होती ना तो मैं आपसे अज़ करता कि यह जो आपने लवज मर्द इस्तमाल किया ना इसको भी दुबारा रीडुफाइन करना पड़ेगा यह मैं बड़े अदब से आपसे जाना चारा हूँ यह जो बात कर रही है ना साधिया मुझे लग रहा है कि यह पिछली जेनरेशन की बात है यह आज की जेनरेशन आज की जेनरेशन तो नकाह तोड़ देती है तलाक पे अभी तो रहना भी नहीं शुरू होते साथ और डैवोस तो बात कर रही थी मैं सुन रही थी कहती है कि जो डिवोर्स है ना वो किसी मौशने में ज्यादा हो जाएं तो वो इस चीज़ का इंडिकेटर होता है कि आउरत जो है अब इस मौशने में अजाद होगी है इननलिल्ला विननलैहर राजी इसके बाद मैं आपको एपनी दो जो एक research में कर रही थी उसमें आई केमिकेटरर्स तो स्टवीजी एक तिकटी एक तालाक के बाद बचों के बाद बचचों के अफद होता है तो वो उस से पता लगा कि बच्चे के ऊपर माबाप की death से कहीं ज्यादा माबाप की divorce का असथ होता है दूसरी जो study थी that I came across वो ये थी कि तलाक के बाद 60-70% से ज्यादा लोग बाद में पच्चता आते हैं तो मेरा ये ख्याल है कि तलाक ना तो इतनी असान हो जानी चाहिए जो कि बस तीन तलाके दे दी और बस हो गई और एक दम बस खतम, मामला खतम और नहीं अतनी मुश्किल होनी चाहिए जैसे कि बहुत पहले था कि आरत रूल जाती थी मैंने डॉक्टर अखबर साब इस वक बात सुने हैं कि मैंने डॉक्टर साब एक एहले तशी खांदान के अंदर तलाक का मुझसिफ बनने की कोशिश की मैंने धाई साल लगाए और जब वो मुझे कहते थे थे ना अब आप ये सीगा पढ़ें कि आप पे लानत होगी अगर आपने मुकमल कोशिश नहीं की मैं कहता था च्छे मीने और दे दो हमें अल्टिमेटली उनकी डैवोस नहीं हुई वो सेपरेटेड रहे लेकिन डैवोस नहीं हुई अगर वो पहले तीन महीने दो दिन में फैसला कर लेते तो यकीना आज वो दोनों पच्छतारे होते मैं आपकी बात को चलाओंगा आगे देखिए जिस तरह निकाह का अमल एक प्रॉसस के बाद वकुब वजीर होता है दोनों खांदान एक दूसरे को देखते हैं आते चाहते हैं ऐसे ही कुरान का भी हुकम यही है कि तलाग अगर देना चाहते हो तो अपने अपने हकम बनाओ अपने अपने नुमैंदे बनाओ वो मिलके बैठे तुमारे मामलात को देखे मिया भीवी के यह जो बात है ना यह आपने प्रतानी है यह भाई इसे डॉक्साब के दरा आपने क्लोज लेनी है यह बात हमें क्यों नहीं पता ये बात हमें क्यों नहीं पता है कि हमारे मौाशे के अंदर तलाग के लफज को सुनना और बहस करना और बात करना बहुत मायूब समझा जाता है मैं इसको अपनी एक्जम्पल दूँगा मैंने एक दफ़र जुम्ह के खुदवे में लोगों को तलाग देने का तरीका सिखाने की कोशिश की जुम्ने के बाद कमेटी के मीचे कहा जिए बैठेें जिनाब जानायक बताई हो इसका जिसके बाद तम्हारे गर तबाहो बर्बाद नहीं हो इसको समझे की कोशिश करो तम्हारा खांडान नहीं टूटेगा तूमारी डिस्टरब नहीं होगी ये लोग ये इस तरह सोचने समझने लग जाएं, इतने समझधार हो जाएं, यूजिली जो लोग होते हैं, जो एकदम घुसे में आके तलाग दे देते हैं, ये किसी की भड़कावे में दे देते हैं, उसका नुकसान होता है। जोड़ा सा टाइम मिले, वो सोच लें, वो रुजू कर सकें, इतना भी आसान ना हो कि बस तीन तलाग के दी और हो गया। अब मुझे मेरा कॉमन सेंस ये समझ नहीं आरी, मेरी कॉमन सेंस बिल्कु इतनी आसान नहीं है। और वेस्ट में भी तलाग इतनी आसान है। आपको दो दिन चलती है कि अगवा हो गया, इसके बाद पता चलता है कि उसने नकाह कर लिया। जब आपने कॉर्ट मेरीजे जिसमें कॉर्ट का कोई हिस्सा नहीं है, एक्सेप्ट करनी शुरू कर दी, तो फिर तलागें भी होगी। नहीं, तेखिए ये तलाग जो है ना, हम इस उस कौर्ट मेरी से रिलेट नहीं कर सकते हैं, ये तलाग है, उस वक्ती गुसे के तह़त जो शोहर को आया और उसने पर अणुंस कर दी, उसके जहन में क्या है, क्या है, उसके जहन को चेंज़ करने की ज़ूरत है, मर्द को बताने की ज़ूरत है, अगर तुमने तीन क्या है तो एक एक तलाग करके तो जो तुम देते नहीं हो जो पर इतने समझदार नहीं है तो उसमें पर स्टेट के responsibility होती है, कि वो ऐसे काम करें, जिससे घर बचे, तो फिर स्टेट यहां पर अपने responsibility पूरी कर रही है, तो जो स्टेट responsibility पूरी कर रही है, तो यह कहा है, कि को लमा अकराम अपनी जिम्मदारी पूरी नहीं कर सके, अवाम जाहिल रहेगी, अब हम बताते हैं, आप कानून साज तो फिर मुक्तलिफ क्यों हैं लोग, एक क्यों नहीं है, सब का कुरान, सब की हदीस, और सब के लिए एसन, एक चीज़ क्यों नहीं है, variables क्यों है, इसका जवाब डॉक्टर सब आप से लूँगा बिसमिल्यर्माइन रहीं, बात करते हुए छोडी थी बार, डॉक्टर हुसेन अक्पर साब से डॉक्टर सब आपको आवाज आ रही है? ओapsalab, तर साथ तमूम लोग कहती है कुरान ये है, अवरी अवरे ज्वान का है, तरजमा ये है, सुन्मप ये है, शिरीयत है अव्राए इसके बाव़चुत तमाम लोग अलग लग बातनें करते हैं तत्व, सर्द सर्द से पहले तो जो फिसोकत कानून रहा जाए है हमारे हाँ तलाग का वह तलाग रज़ा का है और जब भी तलाग देता है वह तलाग का सम्होंने ऐग वह पार्ज़ैंई आख कानून है ऑर कुरान के रुष्म में सेगतित नह guy की कोशिश करें। तो कानून जो इस वक्त नाफिज है हमारा इना काउंसल जी है वो दूसरे दिन सक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट और नहीं उसको जह सुस्लीम कर रे데 सजा का उतालबा भी कर रे अच्छा एक और बताईए जो दफ तीन दफ़ा तलाकें दे देता है और वो हो जाती है आप उसको जाइज समझते हैं या नाजाइज समझते हैं देखें, नाजाइज समझते हैं, लेकिन एफेक्टिबल समझते हैं, शराब का कोई गिलास भीता है, नाजाइज है, लेकिन शराब तो पी ली ना, कोई कतल करता है, नाजाइज है, लेकिन गतल तो हो गया ना दोने कष्टिएंगे पाऊं क्योंग है जो इस वैर भाई, एक कष्टी में क्यों नहीं है अलमाि कराम एक पॉइंट ऑव विट पर क्यों नहीं बूनों तरफ मेरे मसलक को अपनी मसलक को छोडो ना दूसरे की मसलक छेडो ना ये तो ये वाली बात है ना वो भी ठीक है ये भी ठीक है बिलाल भाई अबन हुसाइन साब जो इर्षाद पर मारे हैं मैंने पहले ही ये कहा कि उनकी रायका में एतराम करेंगे एल अदीज हदरात इसको एक काउंट करते हम रायका एतराम करेंगे लेकिन आपको साथ साथ में ये भी तो कहना चाहिए कि चारों इमामों का इस बात पर इतफाक है साथिया की हैत-े-किवार, अलमा, बोर्ड का इस पर इतफाक है इमाम बुखार, इमाम, मुस्लिम का इस पर इतफाक है majority of Muslims का इस पर इस तफाक है और जो इससे अख्तलाब करते हम उनको बुरा नहीं कहते हैं ठीक हो उनका school of thought है लेकिन कुरान और हदीथ के दलाइल की बुनियाद पर हम ये समझते हैं कि वो तीनों तलाखे वाके हो जाती है अगरचे गुना है नाजाइज है और जब जर्म और नाजाइज हम कहे रहे हैं तो इस पर थाजाब हम ये कहते हैं इस पर थाजाब ही होनी जाए ठीक है ठीक है ठीक है आपकी तरफ आपको लगता है कि कानून साजी चो की है Islamic Council ने ये औरतों के हक के लिए ठीक आवाज है मेरे ख्याल में तो बिल्कुल नहीं है ये ठीक हा भाहस है ये ठीक हाँ है बचों के लिए भी ठीक है मेरे ख्याल है कि इस में तलाग के प्रॉसेस में कुछ अरसा कब होना चाहिए मैं कोई आलिम नहीं हूं लेकिन I will go with the other school of thought जिसमें एक तलाग देते हैं और उसके बाद रुजू भी हो सकता है, कुछ इद्दत होती है, फिर दुबारा भी रुजू हो सकता है, I think that is, that makes sense to me, that makes sense to me, to a common sense ये, ये कहती है, I'm so sorry to say this, मुझे भी पता श्रीयत क्या है, ये तारिक साथ श्रीका, Allah माफ कर दे, हो गए, और इस पे वो लाखों दफ़ा भी आप माफी माँगे, Allah माफ कर दे, हम दुनिया में कभी दूसरे को चांस नहीं देना चाह रहे, बिलाल भाई देखें, हम भी तो ये कहते हैं, कि कुरान के मताबिक तलाग दो, एक एक करके दो, कौन पागल ये कहता है, तीन कठी दो, जो ती कहेंगे, तीन दफ़ा बोलेंगे, जब आप दस रुपे पे एक रुपे का इतलाग नहीं कर सकते हैं, तीन रुपे पे एक रुपे का इतलाग नहीं कर सकते हैं, तो तीन तीन रुपे ही होते हैं, एक कैसे हो सकती हैं, क्या इस बात पे उम्मत में इच्टाहद हो सकता है, अच्छाद की जूरवत तосलिय है नहीं है, qगा इज़ताय नогा है अच्छाद की दबात कर रहे हैं? अम्त का इज्थाद हो सकता है? जाने के सारी उम्मत बरामर हो सकती है। कि इमाम जाफर सादिक लिए सलाथ की फिका पे अमल करके ऐसे लोग जो हैं वो तीन तलाग का रास्ता भी रोग सकते हैं और शरी तोर पर भी हुक्मा मौझूद है। अमने तो सकती को मजीज सकत किया बहुत अच्छी बात बहुत अच्छी बात अला बाद यह जोड़ने वाली बात है। जुबेर भाई आखरी जुम्ला मुझे बताईएगा कि आपके ख्याल में क्या इजमा इस बात पर हो सकता है मुस्लमानों में। देखें मेरा ख्याल यह है कि किसी को यह कहना कि फलानी अपनी फिक्र को छोड़ कर दूसरे की फिक्र पर आ जाओ। जायद हम जुबानी तोर पर खुशनमा बात इसको जरूर कहें लेकिन अमली जिंदगी के अंदर मुम्किन नहीं लेकि मैं आपसे एक सवाल आकर में करना चाहता हूँ इसलामी नजरियती कॉंसल अगर इस पर सजा तजवीज कर रही है तो रीजन क्या है वज़ तो यही है ना कि लोग तलाके ना दें किड़्टिबल होना ना होना एक अलग बात है तो यह तो अच्छी बात है मैं तो कहता हूँ तमाम खवातिन को भी इस पर तहसीन करना चाहिए आपको भी तहसीन करना चाहिए हमारी मौतरमा साधिया साहिवा ने बिल्कुल सही कहा इसमें औरत की इज़त नफ्स भी बरबाद होती है और आपने इंटरों में सही कहा था कि क्या एक ही वक्त में तीन ही का लफ़ बोलना है फिर ये कि आलाद पर इसके बत्तरीन असरा आते हैं आज अगर नजरियाती कौंसल ये कहती है कि अगर कोई तीन तलाके दे जा तो हम उसको सजा देंगे तो ये तो अच्छी बात है ताके तलाक करे शो खत्म हो जाए साधिया आप आखरी अपनी राए आखरी जुम्ला आप इस पर फरमाईए ओके ओके ओकर का साधिया नहीं हमारे साथ आखरी अपनी राए इस पर जो सारे लोगों की आपने राए सुनी As a woman, as a female, as a mother, as a wife आप की राय As a mother, as a wife अब ये देखें कि अगर कोई किसी को इसी तरह बैठे-थे family जम्माँ आती है, मैं तलाग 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 दे देता हूं. और उसके बाद वो औरत क्या करे, तलाग तो हो गया ना बाप उसको सजा देते रहे, बच्चे रुल गए, औरत रुल गई, अब उसे घर जाना है, ना उसकी कोई इज़्ट नफस है. फिर यह, मुझे लिखा सिर्व और अवरत को तलाग नहीं होती, तलाग उसके बेटे को भी ऊरी है, उसके बाप को भी आरी है, उसकी माआ को भी हो ती। तूर मोगी ताहिए आप आप इस आइडियल सिजूएंशन की बात कर रहे हैं, उसके लिए कानून तलाके हैं बाद में आप सजाएं देते हैं फिरे लेकिन होगा क्या क्या इस्लामिक काउंसल को इस से ज्यादा मुतबर और बड़ा और बेहतर कानून साजी नी करनी चाहिए थी जो ज्यादा एकडेमिकली स्ट्रॉंग होती देखिए तमाम लोग मुत्तफिक होती उस पर इतफाके राए ये चल रहा है इतफाके राए और इखतलाफे राए ये एक हुसन है और एक मौाश़ा के अंदर तरकी का एक जीना है अखतलाफे राए मसला ये है कि इसलाम जाती कॉंसल में ये 92-93 में भी पेश हुआ है 14-15 में भी आया है आप ये 30 दफार टेक अप किया गया है अलमा को सबको कठा किया है और आप यकीन जानिये ये इतफाके राए है ताजीर के उपर जिसमें आले सुनत भी है आले तशेयों भी है आले हदी लोग हैं ये खांदान की बहुत ज्यादा करते हैं कि खांदान को कैसे बचाना है इस युनिट को कैसे बचाना है दूसरी तरफ तीन लफजों पे आप लोगग कहते हैं वहां कि तरफ हमनी तुम्हारा हादीश में आईए, हदीश की बातों कैसे रिजट कर सकते हैं? आपके बात बिल्कुल दरूस तोगी है, बाहर का जो कानून है, उसमें दस लोग जब जूरी के अंदर बैठते हैं, नौ लोग कहें कि इसको फांसी दो, एक के फांसी ना दो तो फांसी नहीं हो सकती, अब देखी ज़रा यहूद की तरफ, जब उनके हां नकाह होता है, तो स उसका इहतराम और इजदत किया जाता है, उसमें सिर्म माश़चा शामिल नहीं होता है, उसमें स्क्यूल भी नहीं होता है, उसमें तربीत शामिल होती है, यह सारा करने के बाद आज अप जब उनोगों को देखते हैं, अधाई कơ्रोर लोगों ने साड़े साथ अर्ब मुसल्मान एक नहीं हो सकते यकीन हो सकते